हेलो फ्रेंड्स नमस्क्रार दोस्तों दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे दोस्तों मेरा नाम गुड़ू कुमार सिंग है और आप लोग देख रहे हैं गुड़ू ओपिसियल बिहारवला दोस्तों आज मैं आप सभी को कम्पनी के बारे में बताऊंगा अगर आप लोग उसमें जाते हैं काम करते हैं तो आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा सिलरी भी बहुत ही बेस्ट मिलता है उस कम्पनी में दोस्तों कम्पनी के बारे में मैं बताऊंगा आप सभी को उसका वेकैंसी कहां आता है वो company में क्या problem है, क्या दिकत है, शदरी time से है कि नहीं है, खाना उसका कैसा है, इस सब मैं आप सभी को बताऊंगा दोस्तों, दोस्तों ये बताने से पहले मैं आप सभी से छोटा request करूंगा, जो भाई channel पर नए हैं तो play channel को subscribe कर लिजेगा, और notification on कर लिजेगा दोस्तों, दो आप लोग नए हैं, पहली बार गल्फ में जाना चाहते हैं, काम आपको पूरा मालूम नहीं है, चाहें वो pipe fabricator हो, चाहें structure fitter हो, चाहें builder हो, चाहें, मनि mechanical trade में कोई भी trade हो आपका, आप लोग पूरा वो काम नहीं जानते हैं, आप लोग को 50% मालूम है, या 30% मालूम है, या 75% मालूम है, ता आप लोग जो मैं company का नाम बता रहा हूँ, उसमें जाएंगे ता आप लोग बहुत अच्छा खासा पैसा आप लोग कमा सकते हैं, helper में जाके, मेंगा अच्छा पैसा आप लोग कमा सकते हैं, अच्छा सिदरी लगेगा आप सबी को, तो दोस्तों, जि वीकेंशी पाईप फीटर, फब्रीकेंटर, फिटर, मेकानुकण। फिटर, रिगर, गैस्टर, बेलडर, टिक बेलडर वेलडर इस सबका पेकेंशी सबसे जयादा इस कम्पनी में रहता है। दोस्तो इस कंपनी में जो आर्गन बेल्डर है टिगा एंड आर्क बेल्डर उनको शिलरी 260 केटी से उपर रहता है यहन। 260 केटी है स्टार्टिंग है उसमें 260 केटी से उपर मिलता है 8 गंटे का उसके बाद ओवर टाइम है दोस्तो इसमें दोस्तो इसमें बेल्डर का सेलरी जो नॉर्मल बेल्डर है आर्क मारते हैं 3G, 4G मारते हैं उनका सेलरी इसमें 150 केटी से उपर है 150 से 160 केटी से उपर मिलेगा दोस्तो इसमें इसमें सेलरी ऐसा है जो पाइप फब्रिकेटर है उनका सेलरी 180 केटी है इसमें 180 केटी पाइप अगर आप लोग रिटर्न होंगे आप लोग रिटर्न होंगे तो आप लोग के अगर गल्फ रिटर्न है किसी भी अच्छे कंपनी का 43 जिए तक salary मेरी गरगाद रहता है, दोस्तो, आप लोग अच्छा से अच्छा काम जानते हैं, आपके पास knowledge है, आप सोचते हैं कि मैं अच्छा खासा पैसा कामा हूँ, तो हिस्को कमपनी में आप लोग जाईए, और आप लोग मालूम नहीं है कि इसर से जाना है कि नहीं जा खाना आपंद किसा को शभी है ईसको कमपनी के खाना के बारहें बदा देता हूं मैस करें खाना की कह चाहिए कोड़नेन हिले हमाँ चाहिए तो दिन अच्छा खाना मिलता, एक दो दिन तो आप लोग जानते ही है, तो खाना इसका मिला जो लाके सही है, खाना में भी कोई दिकत नहीं है, और हाथ दुसरा बात, सेलरी का सेलरी इसका टाइम टू टाइम है, सेलरी में कोई दिकत नहीं है, सेलरी आपको एक से दस के बीच मे सेरी व्लोग को पमेंट मिल जाएगा एक कंपनी में इसको में तो इसको बहुत एक जवरजर्ट कंपनी है। इसमें सेलरी सब कुछ टाइम पर अफलेवल है दोस्तोक इसमें कोई दिकत परशानी नहीं है। और दुसरा इसका केम का रहने का व्योस्ता बहुत ही जबरजस्त है एक रूम में तीन से चार आदमी सिंगल बेड रहता है अराम से रहते हैं लेवर लोग राज करते हैं बेड रहते हैं अच्छा से अच्छा रूम रहता है इसका सब कुछ व्योस्ता अच्छा रहता है दोस तो आप लोगों को बोनस, दो लीब सेलरी मिलें, भी मिलें घोलेगा, दोस्तो, इसको कंपनी मैं, सेलरी भी बहुत अच्छा है। बहुती अच्छा रहेगा दोस्तो दोस्तो आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें ताकि कोई भी हमारे भाई जाके गल्फ में या किसी भी कंट्री में सप्लाई कमपनी में नौ फंसें और उन लोग को दीकत नहों परसाने नहों यही मेरा मक्सद है इसलिए मैं यह वीडियो बनाता रहता हूं ताकि कोई हमारे भाई फंस न जाये दोस्तो आप सभी को वीडियो कैसा लगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए आप सभी को जैह हिंद